साथियों, स्वागत है आपका Sudrishti PCS यूट्यूब चैनल पर। साथियों, UPSSSC की आगामी 20 अगस्त को होने वाली पेट परीक्षा के लिए आपने हिंदी का सिलेबस देखा होगा। उसमें एक टॉपिक है समश्रुत भिन्नार्थक शब्द युग्म। इसका अर्थ क्या है आपको समझा दे पहले। समश्रुत, श्रुत माने सुनाई देने वाले, सम माने समान, ऐसे शब्द जो सुनाई देते हैं समान, अर्थात यदि उनका उच्चारण किया जाए तो उनका उच्चारण समान होता है, लगभग समान होता है। भिन्नार्थक, भिन्न अर्थ वाले, लेकिन उनका अर्थ जो है वो भिन्न होता है। उसमें कुछ कोई एक ऐसा अक्षर होता है वो उसमें बदल जाता है, या फिर हो सकता है किसी पाई या मात्रा का भेद हो या उसमें डिफरेंस हो, इसकी वजह से क्या होता है, सुनाई वो सेम पड़ते हैं लगभग, लेकिन उनका अर्थ भिन्न होता है। और ऐसे युग्म, ये युग्म वास्तव में दो दो होने चाहिए, लेकिन इसमें कुछ शब्द हैं, जैसे ये यहाँ पर दिया है तीन बन गए हैं, तो ऐसे भी शब्द हैं इसमें, दो चार ही हैं, बहुत अधिक नहीं है। चलिए प्रारंभ करते हैं। यह आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। जिन साथियों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। चलिए देखते हैं। पहला अंश, अंश का है कंधा, और अंश जब सीटी की आवाज़ निकलेगी अंश, ये अंश का है हिस्सा। हिस्सा का मतलब होता है किसी चीज़ में किसी का बंटवारा होता है, कहेंगे मेरा अंश कौन सा है, तो वो हो गया हिस्सा। इनमें देखिए ऊपर अंश है और नीचे अंश, नीचे सीटी की आवाज़ निकलती है, ये अंतर है इनमें दोनों में, तो आप लोग देख लीजिए कौन से वाले सा में कंधा होगा, कौन से में हिस्सा होगा। अगत, अगत का होता है बुरी गति, गत, गत में आ लगा है, गत का मतलब आगत का मतलब हो गया बुरी गति, और आगत, आगत का मतलब होता है आया हुआ, आगत का विलोम बन जाएगा अनागत। अंगना, देखिए ये अंगना है और नीचे अंगना है, ऊपर जो है बिंदी लगी है और नीचे चंद्र बिंदी लगी है। देखिए अंगना और अंगना, इनमें अंतर है। अंगना माने होता है स्त्री और अंगना माने होता है आंगन, ठीक है। अंगना माने स्त्री और अंगना माने आंगन। आगे देखते हैं अंत, अंत माने समाप्ति और अंत्य माने नीच या अंतिम। अगला है अजन्म, अजन्म जिसका जन्म न हुआ हो, और आजन्म, आजन्म होता है जीवन भर। अगला है अतप, अतप का होगा शीतल, आतप, आतप का हो जाएगा धूप। अतप, तप माने होता है, तप माने होता है धूप, ठीक है, और अतप, अतप हो जाएगा धूप न हो, यानी धूप का अभाव, यानी शीतल हो जाएगा। ये अतप जो है तप का विलोम हो जाएगा। आगे देखते हैं अशन, अशन का होगा भोजन। ये अनशन जो है इसी शब्द बना हुआ है, असन से ही अनशन शब्द बना है, ठीक है, इसका विलोम है असन का अनशन। और आसन होता है बैठने की वस्तु। अनल, अनल हो जाएगा आग और अनिल हो जाएगा हवा, अनिल का अर्थ है हवा। अविशेष, अविशेष का अर्थ है साधारण, और अवशेष, अवशेष का अर्थ है बाकी। और देखते हैं अगला है अंबुज। मैंने आपको बताया था पर्यायवाची वाले भाग में, आप देखिए वहां जाइए, देखिए ज, द और धी, यानी जल के पर्यायवाची में अगर ज लगा देंगे तो कमल हो जाएगा, द लगा देंगे तो बादल हो जाएगा, और धी लगा देंगे तो समुद्र हो जाएगा, ठीक है। तो अंबुज माने कमल, अंबुद माने बादल और अंबुधि माने सागर। अभिराम, अभिराम का अर्थ होता है सुंदर और अविराम का होता है लगातार, यानी बिना रुके हुए। विराम माने रुकना और अविराम, अविराम माने बिना रुके हुए यानी लगातार। अली बहुत महत्वपूर्ण है, और ये देख लीजिए, इस पे स्टार लगा लीजिए। बारहवां अली, अली माने होता है भौरा, मैंने भौरा का पर्यायवाची पढ़ाया है, उसमें अली डाला है। और अली, अली माने क्या होता है? सखी। अली माने भंवरा और अली माने सखी। अज, अज का होगा अजन्मा और अजा माने बकरी। अगम, अगम का होगा जहाँ जाया ना जा सके, इसका दुर्गम नहीं होगा। कई पुस्तकों में मैंने देखा दुर्गम लिखा है, नहीं, अगम का अर्थ होता है जहाँ जाया ना जा सके। दुर्गम का अर्थ होता है जहाँ कठिनता से जाया जा सके। दुर्गम में अर्थ हो गया कि यहाँ जाया जा सकता है लेकिन कठिनता से, लेकिन अगम का अर्थ हुआ कि जहाँ जाना असंभव ही हो, दुर्गम नहीं होगा। तो आगम का होगा प्राप्त या ये है क्या? शास्त्र। ये बड़ा एक डंडा नहीं होगा, शास्त्र है। आगम क्या क्या हो जाएगा? प्राप्त या शास्त्र। अगला देखते हैं अपमान। अपमान का हो जाएगा अनादर और उपमान का जिससे उपमा की जाए। अचल, अचल पर्वत को कहा जाता है और अचला ये किसको कहते हैं? पृथ्वी को। अगला अशक्त, अशक्त माने शक्तिहीन। असक्त, असक्त हो जाएगा विरक्त का। आसक्त, आसक्त हो जाएगा अनुरक्त का। अभय, अभय माने निर्भयता यानी डर का अभाव, यानी भय, भय से रहित निर्भयता। और उभय, उभय का हो जाएगा दोनों। आगे देखते हैं अपत, अपत का है पत्रहीन। अपत्य, अपत्य का है संतान। अरि, अरि माने शत्रु। और अरि जब किसी स्त्री के लिए संबोधन करते हैं जो मतलब एक ही उसके हों, मतलब कोई सहेलियां अगर हैं संबोधन करेंगे किसी स्त्री के लिए तो क्या बोलती हैं? अरि। ठीक है, तो स्त्री के लिए संबोधन होता है अरि। आरति, आरति माने होता है विरक्त या दुख। आपने वो एक दोहा सुना होगा, चौपाई है, आशुतोष तुम अवढ अवढर दानी आरति हरहु। तो आरत माने होता है दुख, आरति हरहु दीन जनु जानी। ठीक है, तो आरत माने दुख है। आप अपने आसपास जो चीज़ें देखते हैं, सुनते हैं, पढ़ते हैं, उनका अर्थ जानने की कोशिश कीजिए, क्योंकि कई बार तो ऐसे शब्द आ जाते हैं परीक्षाओं में जो हम आसपास देख रहे होते हैं लेकिन उस पर गौर नहीं करते हैं, फिर बाद में सोचते हैं कि हाँ ये तो सब सुना हुआ है हमारा। ठीक, आरती यानी किसी चीज़ को धूप दीप दिखाना। अपर, अपर होता है पिछला और अवर, अवर होता है नीचे का। अपर और अवर में अंतर होता है। अपेक्षा, ये भी महत्वपूर्ण है, जैसे अली अली वाला है वैसे ये भी है। अपेक्षा, अपेक्षा होता है तुलना और उपेक्षा, उपेक्षा होता है तिरस्कार, तिरस्कार। अमूल, अमूल का क्या होगा? बिना जड़ का, बिना मूल का। ठीक है। अमूल्य, अमूल्य क्या अर्थात अनमोल, जिसका कोई मूल्य ना हो, इतना अधिक मूल्यवान, इतना कम नहीं। अमूल्य का मतलब है अनमोल। अवधि, अवधि का अर्थ है नियत समय, यानी कोई समयावधि अगर दे दी गई तो अवधि उसका अर्थ है नियत समय। अवधि ये अवध की बोली है। अवरोध, अवरोध का मतलब होता है रुकावट। और अविरोध यानी विरोध के बिना, यानी बिना विरोध के, अलग जाए जहां पर उपसर्ग वहां पर अर्थ है उसका अभाव। ठीक है, तो विरोध का अभाव यानी बिना विरोध के। अर्चन, अर्चन माने होता है पूजन या किसी की चीज की पूजना, पूजा अर्चना करना, पूजन। और अर्जन, अर्जन, अर्जन का हो जाएगा कमाना। अर्जन का विलोम आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में, अर्जन का विलोम क्या है। आगे देखते हैं, आदि, आदि का होगा आरंभ और आदि, आदि का होगा अभ्यस्थ। देखिए अभ्यस्त नहीं होता है, मैंने यदि कभी अभ्यस्त आपको बताया है तो उसको वो सही कर लीजिए, अभ्यस्थ होता है। अभी एक ग्रुप है पृथ्वीनाथ पांडे सर का, उसमें जुड़े हुए हैं हम, तो वहाँ पर चर्चा होती रहती है, सर हम लोगों का ज्ञान बढ़ाते रहते हैं। तो सर ने इस पर डिस्कस किया, एक शब्द आपको बताया ओलंपिक, सर ने बताया था उस ग्रुप में, हम जुड़े हुए हैं, ओलंपिक होता है, शुद्ध शब्द क्या है? ओलंपिक, ठीक है। तो आदि का क्या हो जाएगा? अभ्यस्थ। आहट, आहट का है ध्वनि, आहत, आहत का क्या है? घायल। आय, आय का अर्थ है आमदनी, और आयु, आयु का अर्थ है उम्र। और मैंने जो अनेक सब वो है शुद्धि, वाक्य शुद्धि वाला वाक्य, उसमें आय कब आयु का प्रयोग करना है और कब उम्र का प्रयोग करना है, ये बताया आपको। यदि पूरे, किसी के पूरे जीवन काल की बात करेंगे तो आयु होगी, और किसी की प्रेजेंट की उसकी उम्र बताएंगे तो उसकी उम्र या अवस्था का प्रयोग करते हैं, ठीक है। आभरण, आभरण का अर्थ होता है जेवर। आमरण, इसका अर्थ होता है मरने तक, और आवरण, इसका अर्थ होता है पर्दा। आगे देखते हैं आवास, आवास किसको कहते हैं? निवास स्थान को। और आभास, आभास किसी को कहते हैं? झलक, झलक या भ्रम। आभास का अर्थ क्या है? झलक या भ्रम। आहुति, आहुति हवन में जो सामग्री डाली जाती है उसको बोलते हैं आहुति, जो आहुति दी जाती है, ठीक है। आहुति, आहुति माने बुलाना, और आहुति का विलोम क्या होगा? अनाहुति। देखिए आहुति का अनाहुति, ता में छोटी की मात्रा लगेगी, और आहूत होता अगर यानी बुलाया हुआ तो उसका विलोम क्या हो जाता? अनाहूत। आर्त, आर्त का विलोम क्या है? दुखी। आर्त का, सॉरी, आर्त का विलोम नहीं, आर्त का अर्थ, आर्त का अर्थ है दुखी, और आर्त का क्या हो गया? गीला। आगे इत्र, इत्र का अर्थ है पुष्पसार या सुगंध, और इतर, इतर का है दूसरा। आगे देखते हैं स्त्री। देखिए यहाँ पर स्त्री और स्त्री इनमें अंतर है। ये स्त्री है जो घर में प्रेस का उपकरण होता है, प्रेस करने वाला, उसको बोलते हैं स्त्री, और स्त्री माने औरत होता है। सैंतीसवां देखते हैं इंदिरा। इंदिरा जो है वो सची को कहा जाता है, यानी इंद्र की पत्नी को, और इंदिरा वो लक्ष्मी जी को कहा जाता है। ऋत, ऋत जो है सत्य, इसका अर्थ हुआ, और ऋतु, ऋतु का अर्थ है मौसम। उपयुक्त, उपयुक्त का अर्थ है उचित, और उपर्युक्त का अर्थ है ऊपर कहा गया। उपकार, उपकार का अर्थ है भलाई, और अपकार का अर्थ है बुराई। उपकार और अपकार आपस में विलोम भी हैं। उपल, उपल माने होता है पत्थर या ओला। ओला कौन सा? जो बरसात में ओला गिरते हैं, जिनको और बोलते हैं, उपल, ठीक है। उसका शुद्ध शब्द क्या है? उपल है। तो उपल माने पत्थर और ओला होता है। और उत्पल, उत्पल जो है कमल का पर्यायवाची है, इसका अर्थ क्या है? कमल। उद्धत, उद्धत का अर्थ है उद्दंड, ठीक है। उद्धत का विलोम आप लोग बताइए कमेंट बॉक्स में। और उद्यत, उद्यत का क्या है? उद्यत का है तैयार। और, और का अर्थ है तरफ, और और ये तो पता ही होगा। और का मतलब क्या है? और का मतलब है तथा। अम्ब, ये समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में आया था पर्यायवाची में। अम्ब, अम्बा, अम्बु, ठीक है, इस प्रकार से क्वेश्चन फ्रेम किया गया था कि मतलब जिसने ये पढ़ा होगा उसको आता होगा। अम्ब माने होता है आम, अम्बा माने होता है पार्वती और अम्बु माने होता है जल। महत्वपूर्ण प्रश्न है, लगा लीजिए स्टार। अगला पैंतालीसवां केत। केत माने घर होता है और केतु माने पताका या गृह, नहीं सॉरी ग्रह, पताका या एक ग्रह का नाम है, ग्रह विशेष है जो केतु नहीं, ठीक है, तो वो ग्रह है और केत माने घर। आगे देखते हैं छियालीसवां, कुल। कुल जो है वो दो अर्थ होते हैं कुल के, एक हो गया वंश, पूछ देते हैं किस कुल के हो, ठीक है, और कुल कहेंगे कुल योग कितना हुआ, तो कुल का अर्थ सारा और वंश दोनों हो गए। कुल, कुल के भी दो अर्थ हैं, किनारा और तट। काश, काश का अर्थ है शायद, और कास, कास का है खांसी, क्या है खांसी। कृतज्ञ, कृतज्ञ का है उपकार मानने वाला, और कृतघ्न, यह है कृतज्ञ, यह है कृतघ्न, वो ये इसका अर्थ होता है उपकार मानने वाला, और कृतघ्न उपकार न मानने वाला। ऐसे ही एक शब्द होता है कृतार्थ। आप लोग बताइए, मैंने कई बार इसकी व्याख्या की है, मैंने बताया है कृतार्थ का अर्थ क्या होता है। कर्म, कर्म का अर्थ होता है काम, और क्रम का होगा सिलसिला। कोट, यहाँ पर देख लीजिए कोट, टा में छोटी मात्रा नहीं लगी, कोट का अर्थ होता है किला, और कोट का अर्थ होता है करोड़। क्रांति, क्रांति का अर्थ होता है उलटफेर, ये जो क्रांति अठारह सौ सत्तावन की क्रांति वाला, ठीक है, इसका अर्थ है उलटफेर। और कांति, कांति का अर्थ है चमक या चांदनी। अगला है कुंडल, कुंडल एक कान का आभूषण होता है, पहना जाता है। कुंतल, कुंतल जो है सिर के बाल को भी कुंतल कहा जाता है, यानी जो बाल है उसका पर्यायवाची कुंतल है। करकट, ये करकट कचरा वाला है, लेकिन करकट अगर कहेंगे, करकट मतलब का का ऊपर रा लगेगा अगर, ठीक है, तो करकट माने हो गया केकड़ा, ये केकड़ा का वो हो गया तत्सम हो गया। चलिए आगे देखते हैं कपीश, कपीश का अर्थ है हनुमान, और कपिस, कपिस का अर्थ है मटमैला। आगे देखते हैं कटीली, कटीली का अर्थ है तीक्ष्ण या धारदार, कटीली का अर्थ है तीक्ष्ण या धारदार। और कटीली, कटीली आ अगर निकले उच्चारण चंद्रबिंदु वाला तो हो गया, इसका अर्थ हो गया कांटेदार। अगले कल्पना, कल्पना है दुखी होकर विलाप करना, कहेंगे नहीं हमारी आत्मा कलप रही है, ठीक है, तो वो दुखी होकर विलाप करना। और कल्पना जब आधिला बनेगी तो हो जाएगा अनुमान। किसलय, किसलय जो होते हैं नए पत्ते जो होते हैं उनको कहा जाता है किसलय, कोपल को, ठीक है, नए पत्तों के लिए क्या शब्द प्रयोग होता है कोपल। और कुवलय जो है वो कहा जाता है नीले कमल को, क्या कुवलय नीले कमल के लिए प्रयोग होता है। कुंजरासन, मैंने बताया था कुंजर धन अशन, ठीक है, ये किसका पर्याय, वो पर्यायवाची है, पीपल का पर्यायवाची है, तो कुंजरासन का अर्थ ही हो गया पीपल। और कुंजरासर यानी कुंजर माने हाथी, हाथी जो होता है किसके नीचे आश्रय लेता है या किसको खाता है, इस पता नहीं किस सेंस में है, लेकिन केला इसका उत्तर होता है, ठीक है। कोश, कोश का है शब्दों का संग्रह, शब्दों का संग्रह। कोश, कोश का अर्थ है खजाना, इनमें अंतर है, ये देख लीजिए महत्वपूर्ण है ये भी। अगला कढ़ाई, कढ़ाई का अर्थ है सख्ती, और कढ़ाई, कढ़ाई एक बर्तन होती है जिसमें पकौड़े कौड़ी बनती हैं, देखा होगा आपने, तो कढ़ाई एक बर्तन हो गया। कढ़ाई, ये कढ़ाई कौन सी है जो आपने देखा होगा गाँव में देखा इसकी कढ़ाई का काम होता है, जरी का काम होता है, इस प्रकार से ही वो काढ़ने का काम जो होता है उसको कढ़ाई बोलते हैं। ये कढ़ाई है, कढ़ाई जिसमें कोई सब्जी वगैरह ये बनती है ये, और कढ़ाई यानी शक्ति। इनमें अंतर देख लीजिए, बहुत सूक्ष्म अंतर है, एक एक अक्षर का अंतर है ओनली। छत्र, छत्र जो है ये छाता को कहते हैं, और क्षत्र ये कहेंगे क्षत्रिय को, ठीक है। आगे देखते हैं खोआ, खोआ किसका है पर्याय? मावा का। इसका अर्थ क्या है? मावा यानी दूध से बना हुआ एक कठोर पदार्थ, ठीक है। और खोया, खोया का मतलब गुम हुआ। ये खोआ कहा जाता है, खोया नहीं कहा जाता। घर में लोग बोल देते हैं कि खोया बना, आज दूध से खोया बनेगा, ठीक है। खोया नहीं, खोआ शुद्ध शब्द है जो दूध से बनने वाला पदार्थ है। कांत, कांति पति को कहा जाता है, इसका अर्थ पति है, और कांता पत्नी या सुंदर स्त्री को कहते हैं। आगे देखते हैं चौसठवां, खांसी, खांसी बोलते हैं काफ़ी अच्छी, कहेंगे अच्छी खासी उनकी कमाई है, ठीक है, यानी काफ़ी अच्छी। और खांसी, ये खांसी एक बीमारी है जो मतलब बहुत अधिक हो तो बोलते हैं कि बीमारी, ठीक है। तो खांसी क्या है? एक बीमारी। गण, गण समूह को, और गण, गण का अर्थ है गिनने योग्य, यानी जो गिना जा सके उसको गण कहेंगे। गेय, गेय जिसे गाया जा सके या गाने योग्य। गेय, ये गेय, ये ज्ञानी वाला गेय है, ठीक है, ये गेय इसका क्या है? जानने योग्य। ग्रंथ, ग्रंथ का अर्थ है पुस्तक, और ग्रंथि, ग्रंथ का है गांठ। आगे ग्रह, देखिए ग्रह कौन सा? पिंड, पिंड मतलब इसका एक और अर्थ हो सकता है, पिंड भी बोल सकते हैं, या कह सकते हैं सूर्य के आसपास चक्कर लगाने वाले पिंड, ठीक है। ग्रह जैसे पृथ्वी हो गया, मंगल हो गया, बुध हैं, ये सब क्या हैं? ग्रह हैं, ठीक है। गृह, ये गृह का अर्थ है घर, ठीक है। ये ऊपर वाला ग्रह है और नीचे वाले गृह। चलिए गूंथना, ये महत्वपूर्ण है, गूंथना और गूंधना पूछा जा सकता है। गूंथना पिरोना और गूंधना सानना। तो इस हिसाब से माला जो है वो गूंथी जाएगी, गूंधी नहीं जाएगी। माला क्या की जाएगी? गूंथी जाएगी, और आटा जो है वो गूंधा जाएगा, ठीक। ऊपर वाला यानी गूंथना, यानी माला गूंथी जाएगी और आटा गूंधा जाएगा, मतलब पिरोने वाले में था आएगा और आटा वाले में धा आएगा। चलिए गढ़ना, गढ़ना इसके देखिए तीन शब्द हैं यहाँ पर। गढ़ना माने चुभना होता है, कहीं कुछ गढ़ रहा है, ठीक है। गढ़ना, गढ़ना माने बनाना, कहेंगे बहुत अच्छी कहानी गढ़ी है तुमने, ठीक है, बहुत अच्छी कहानी बनाई है। गढ़ना माने बनाना। गणना, गणना का अर्थ गिनती करना, जैसे मतों की गणना होती है तो उसको बोलते हैं मतगणना, ठीक है, यानी मतों की गिनती। <clears throat> आगे देखते हैं चिर, चिर का अर्थ होता है पुराना, कहेंगे चिर परिचित अंदाज में बोल दिए, ठीक है। तो और चीर का मतलब होता है कपड़ा। चषक, चषक का अर्थ होता है हल्की पीड़ा, और चषक जो नीचे वाला दिया है इसका अर्थ है शराब पीने का प्याला। जरठ, जरठ का अर्थ है बूढ़ा, और जठर, जठर का अर्थ है पेट।
जड़, जड़ का अर्थ है मूल या नींव, जड़ का अर्थ है मूल या नींव। और जड़, ये नीचे देखिए जड़ है, जड़ का अर्थ है मूर्ख, ये जड़ नहीं होता है मूर्ख का, जड़ होता है। आगे देखते हैं जूठा, जूठा होता है खाने में से कुछ बचा हुआ पदार्थ, उसको बोलेंगे जूठा। लेकिन झूठा, यहाँ पर झा, झंडा वाली झा, झूठा जो है जो सच्चा न हो। जगत, जगत कुएं का चबूतरा, कहेंगे जगत पर बैठे हैं, कुएं का चबूतरा जो होता है थोड़ा उठा होता है जमीन से, उसको कुएं जगत बोलते हैं। लेकिन जगत में अगर हलंत लग जाएगा तो उसका अर्थ हो गया संसार। आगे जलज, जलज का अर्थ है कमल, मैंने बताया था जल लग जाएगा तो कमल हो जाएगा, दा लग जाए तो बादल। आगे देखते हैं जुआ, देखिए जुआ और जुआ इनमें अंतर है। जुआ जो है वो बैल के कंधे की लकड़ी, आप लोगों ने देखा होगा जिसको देसी भाषा में गांव में जुअरी बोलते हैं, ठीक है, वो उसको जुआ कहते हैं शुद्ध हिंदी में। जुआ, जुआ कौन सा है? दूत, जो एक क्रीड़ा होती है, एक खेल होता है, ठीक है, जो महाभारत में खेला जाता था, याद होगा आप लोगों को, आप लोगों ने देखा होगा ना, वो जो सीरियल वगैरह आते थे। चलिए आगे देखते हैं टोटा, टोटा का अर्थ होता है घाटा, और टोटा, टोटा जो है वो कारतूस को कहते हैं। डीठ, डीठ ये महत्वपूर्ण है, इस पर लगा लीजिए डीठ, डीठ माने होता है दृष्टि या नजर, और ढीठ, ढीठ ये ढा, ढा ढक्कन वाला ढा, ये इसके माने होता है धृष्ट। अगला है डोल, कुल नब्बे हैं इस पीडीएफ में। डोल, डोल होता है एक बर्तन, डोल कमंडल देखा होगा ना, डोल कमंडल, ठीक, तो डोल एक बर्तन हो गया। और ढोल, ढोल क्या होता है? एक प्रसिद्ध बाजा होता है, ढोल नगाड़े वाला ढोल है ये, तो डोल और ढोल में अंतर होता है। कुछ और बच्चे देख लेते हैं, बयासी, तड़ाक, तड़ाग, तड़ाक, तड़ाक माने होता है जल्दी, कहेंगे तड़ाक से थप्पड़ मार दिया, कैसे? जल्दी, ठीक है। तड़ाग, तड़ाग माने क्या होगा? तालाब। तक्र, तक्र माने होता है मट्ठा, तक्र माने क्या होता है? मट्ठा। और तर्क, तर्क माने होता है बहस। तरी, तरी माने होता है गीलापन, ठीक। तरी, तरी माने होता है नौका या नाव। तरी गीलापन भी कह सकते हैं, गीलेपन वास्तव में कहेंगे इसको, जो सब्जी बनती है बाद में जो बच जाता है उसको बोलते हैं तरी लोग बोलते हैं, ठीक। और तरी माने होता है नौका या नाव। तरंग, तरंग होता है लहर, और तुरंग माने घोड़ा, ये भी महत्वपूर्ण है, बहुत आसान है लेकिन महत्वपूर्ण है। तरंग माने लहर और तुरंग माने घोड़ा। तन, तन माने हो गया शरीर, और तनु माने दुबला। चलिए तरण, ये चारों अत्यधिक महत्वपूर्ण है, इन पे भी स्टार लगा लीजिए। तरणी माने सूर्य, तरणी, तरणी माने नाव, तरुणी, रा में छोटों की मात्रा लगी है, छोटों की, बड़ों नहीं लगी है, ठीक है, छोटों की लगी है। तरुणी, तरुणी माने युवती, और तरणीजा यानी सूर्य की पुत्री, जा लग गया ना, सूर्य की पुत्री यानी यमुना। तो ये चारों देख लीजिए, तरणी, तरणी और तरुणी, ठीक है। तो इनके अर्थ बहुत महत्वपूर्ण है और थोड़ा थोड़ा डिफरेंस है केवल। दारू, रा में छोटों की मात्रा अगर लगी होगी तो दारू, दारू लकड़ी यानी देवदारू। आपने देखा हो देवदारू नहीं होता है, जो वृक्ष नाम होता है उसका नाम देवदारू नहीं होता, देवदारू, ठीक। तो दारू माने होता है लकड़ी और दारू माने क्या होता है? शराब।
आगे द्वीप, द्वीप माने क्या होता है? हाथी। और द्वीप, द्वीप एक टापू को कहते हैं। और अंतिम है इसमें दूत, दूत जो होता है वो संदेशवाहक को कहा जाता है। और द्यूत, द्यूत जो है वो जुआ को कहा जाता है। कौन सा जुआ? खेलने वाला जुआ, वो जो ना जो खेलते हैं महाभारत में जो दिखाया गया है। तो कुल नब्बे यहाँ पर समश्रुत भिन्न भिन्नार्थक शब्दों के युग्म हमने यहाँ पर दिए हैं आपको। इसके अलावा कुछ और बचे हैं, अगली वीडियो में वो पूरे करा देंगे। धन्यवाद।